जिस मुवी को आज में explain करने जा रही हूं उसका basic point यह है कि अगर इंसान को उसकी जिंदरी में उसकी desire के मताविक सब कुछ मिनने लग जाए तो यह उसके लिए किसी खत्रे से कम नहीं होता यह लोग एक छोटे सी city में एक घर ले लेते मैट जोके एक artist होता है जबके केट एक translator होती है लेकिन वो दोनों इस job को skip कर चुके थे और यहाँ पर उन्होंने कुछ new करना जिस घर में वो लोग shift होते हैं उसके आसपास तो कुछ नहीं होता लेकिन वो घर बहुत बड़ा चुरू हो जाते हैं और इसके साथ ही lights off हो जाते हैं अगले दिन ये लोग electrician को बुलाते हैं और उसे basement में लेकर जाते हैं और जेम मैट basement में जाता है तब वो काफी शॉक्ड हो जाता है क्योंकि basement wire से भरा हुआ और यहां तक कि कोई भी corner ऐसा नहीं था जहां पर wires ना हो और मैट को कहता है कि मैं हैरान हूं कि आप यह घर करीदा क्योंकि बहुत टाइम से खाली पड़ा हुआ और यह कजीब बात वो बताता है कि अब से पहले जो लोग यहां पर रहते थे उनका यहां पर murder भी हुआ यह सुनते ही मैट काफी डर जाता है और वो सोच में पढ़ जात लेकिन उन्हें मारने की वीजन आज तक पता नहीं चली और उसके बाद उस लड़के को एक mental asylum में भेज दिया गए इन सब बातों के बाद मैट एक लेंप लेकर अकेला ही इस रूम में बैठा रहता और वो विश करता है कि काश मेरे पास एक और ड्रिंकी बोटल और तब उ गर की सारे लाइट्स ब्रीकली कर रहे हैं और मैट को दिखने में इस रोम में जाती है तब मैट इस रियालिटी बताता है कि यह रूम हमें हर वह चीज दे सकता है जिसकी हम विश करें और इसके के कहती है कि मुझे अच्छी सी जॉब दे दो जिस पर मैट उसे समझाता है ये रूम कोई चीज देता है, जॉप नहीं दे सकता, किसी थीम की खौहिश करो और फिर तुमें वो मिल जाएगी, तब वो पैसों की डिमांड करती है, जिस पर वो लाइट फिर से बिलिंक होती है, और एक कॉर्णर में उन्हें पैसे मिल जाते हैं, पहले तो केट को ये सब क कुछ अच्छा नहीं लगता, जिस पर मैट उसे काफी समझाता है, लेकिन इसके बाद उन लोगों को इसके बारे में काफी क्रेज हो जाता है, और वो अलग अलग किसंगी ड्रिंक्स मंगवाते हैं, डाइमेंड्स विश करते हैं, एक्सपैंसिव जूलरी, एक्सपैंसिव ड्रैसेज विश करते हैं, ड्रॉक्स पार्टी, और ऐसा काफी दिनों तक चलता रहता है, और उन सारे पैसों की वो एक दिवार बना देते हैं, उस रूम से वो लोग काफी कुछ ले चुकी होते हैं, काफी खुश होते हैं, काफी नजॉय कर चुकी होते हैं, लेकिन अब उस रूम के इन्वैलिड होने का टाइम आ चुका होता है, जिस पर केट काफी परिशान रहने लगती है, और मैट उसे फैमली प्लैनिंग के बारे में ट्राइ करने का कहता है, लेकिन इस बात पर केट राजी नहीं होती है, क्योंकि इस से पहले वी दो बार उसका मिस्केरि होता हुआ देकर काफी हरान हो जाता है, और केट पर शाउट करता है, कि हमने सिर्फ चीजों को विश्च करना था, किसी इनसान को नहीं ये तुमने क्या किया और इसका आंजान क्या हो सकता है, वो दोनों इमोशनली काफी वीग हो चुके थे और बच्चे को दुबारा गा होता है, तब जोंडों को पता चलता है, कि ये लोग उसी घर में रह रहे हैं, जिस पर वो कहता है, कि जितना जल्दी पॉसिबल हो सके उस घर को छोड़ कर चले जाओ, घर वापिस जाते हुए मैट अपनी गाड़ी में पेट्रोल फिल कर वाता है, और जब वो अपनी पॉ पीस आता है, और फिर से बुरे घर को एक्स्प्लोर करता है, उस वज़ा को जाने की कोशिश करता है, कि ऐसा क्यूं होता है, आखिर इसके पीच्छी लाजिक या है, लेकिन उसे वाइल्स के इलावा वहां पर कुछ नहीं मिलता है, और यही नहीं उस बेसमेंट के इलावा पूरे ही घर में वार्ज होती, वो बच्चा काफी रो रहा होता है, जिस पर केट उसे बाहिर लेकर जाती है, मैट उसे मना करता है, कि उसे बाहिर मत लेकर जाओ, लेकिन असल रिजन नहीं बताता, लेकिन इसकी बावजूत भी उस घर से बाहिर चली जाती है, और जैसे ही वो बाहर जाते हैं, बच्चा जोर-जोर से rोना शुरू कर देता, तो उसके कलर भी चेंज रोना शुरू हो जाते कुछ तेर के बाद, बच्चे के रोने की आवास तो बंद हो जाती है, लेकिन केड जोर-जोर से चिंदा रही होती है, जब कि मैट को बुला रही होती है तब मैट उन दोनों को अंदर लेकर आता और तब हम एक बड़ी अजीब चीज दिखते हैं कि उनका वो छोटा सा बच्चा और वो छोटा बच्चा नहीं रहा था बलकि वो तक्रीबन साथ-ाठ साल का लड़का बन चुका था और फिर हमें पता चलता है कि अगर कोई जिन्दा चीजे वो रूम देगा अगर वो उस घर से बाहर जाएंगी तो उनकी उमर आइस्ता इस्ता बढ़ती जाएगी और एज इंक्रीज होने की बज़ा से वो बुड़ा हो जाएगा और मर जाएगा और यही वज़ा है कि उसे अंदर रखना प्रेट अपने बचे शेन कोई अपना सब पुछ समझ चुकी और मैट अपने रूमें बलैक और वाइट कलर करता था शेन देखने में रहने सेने में बाकी बच्चों जैसा ही होता है लेकिन उसका बाहर जाना अलाव नहीं होता और शेन को लेकर उन दोनों में काफी एक दिन उन दोनों की जगड़े की वजए से शेन सारी रात सोता नहीं है वो उस पूरे घर में ही घूमता रहता और घर में घूमते फिरते वो उस बेस्मेंट में चला जाता और उन वायर्स उस वील के पास पहुंच जाता है और आइस्ता इसके सामने सब को एक्सपोज हो झाला दिएगले कि जोकि ऊपना बच्चे साथ फेल्स पाल रही है गएकिन मैट इन सबसे खुश नहीं होता है और उसे रिलाइस होता है कि अस बच्टे के पास काफी 敌ंड इसका इस्पी और फोच्छा प्रया कि उसी बिजय से कंग नहीं था इसी दोरान मैट के पास मेंटल अजाइलम से जॉन डो का फोन आता है और वो अपनी रियालिटी बताता है कि उसने क्यूं उसकापल को कतल किया वो कहता है कि मैंने उसकापल को इसलिए मारा था क्योंकि उन लोगों ने उस रूम से बच्चा विश्किया और वो बच्चा कोई और नहीं बलके इसों को एक्सप्लोर भी करना था और एक नॉर्मल इंसान की तरह जिंदगी गुजारने थी लेकिन उसके लिए काफी रेस्ट्रिक्शन तब रूम उसे कहता है कि तुम ही बाहिर जाने के लिए उसी को मारना पड़ेगा जो तुमें इस दुनिया में लेकर आया और यही व और घर पर शेन अपनी मदर के लिए पोच रहा होता है इस पर मैट को काफी गुस्सा आता है तब मैट उसे रियालिटी बता देता है कि तुमें हमने उस रूम से विश किया था और अगर तुम इस घर से बाहिर जाओगे तो पांच मिनिट में तुम बड़े होगे और बु कि अधर गर वापिस आती है तो उन दोनों को साथ देखकर काफी खुश हो जाती है कि अफ्टर ओल मैट ने उस बचे को सैप्टो किया फिर मैट यहां खुल जाती है और वो दोनों रूम में अकेले होते है और शेन उन दोनों को दर्वाजी के बाहर से देख लेता और वो दिल में अपनी मदर के रिए एक अट्रैक्शन को फील करता है और उसे सारी यालिटी भी पता चल जाती है और अगले दिन जब वो घर से बाहर जाता है और अंदर वापिस आता है तो एक 17-18 साल का लड़का बन चुका होता है और अंदर आकर मैट को मारने की कोशिश करता ह इस दोरान केट को चोट लग जाती है और वो बेहोश हो जाती है जब केट होश में आती है तब मैट उसे बताता है कि हम दोनों के दर्मियान फाइट होई थी और इसी दोरान वो मर गया और ये सुनकर वो दोनों काफी दुखी हो जाती है कि कुछ दिनों के लिए हमें एक जाना चाहता है कि मैं इस जगह पर रहना नहीं चाहतीजा हुआ इसावाइफ करने लिहीं। को एहाइस होता है कि MET का पधियेविर बदलता जा रहा। वो काफी अजीब होता जा रहा। और देखते ही देखते वो उसके साथ जबरदस्ते करने लगता है। और तब पता चलता है कि वो मैट नहीं है। वो शेन है जो कि एक मैन बन चुका। शेन जो कि अपनी पावर्स के बारे में जानता था। और वो मैट इसलिए बना था क्योंकि केट के लिए उसके दिल में इमोशन्स बढ़ते ही जा रहे हैं। फिर शेन उस रूम को कनवर्ट करके अपने घर जैसा ही बना लेता। जैसा उनका घर था। जो के बिहोश होती है शेन उसे उठाकर उस रूम में लेकर जाता। मैट जो के बिहोश होता है उसकी आँख खुलती है और वो पूरे घर में उन दोनों को ढूरता है। लेकिन इसकी वावजूद भी वो दोनों उसी कहीं भी नहीं मिलते हैं। और यहां तक कि वो रूम भी लॉक होता है। और उसके साथवले दिवार में वो बहुत बड़ा हॉल करके अंदर चला जाता है। और वहां पर उसे बहुत सारी वायर्स मिलते हैं। जिने वो हटाकर उस दिवार के दूसरे पार चला जाता है। और वहाँ पर उसे इतने घर जैसा ही सारा involvement नजर आता है। और तब मैट समझ जाता है कि सारा कियाधरा शेन का है। और दब केट की सामने दो-दो मैट आ जाते हैं जिस पर वो काफी confused हो जाती है। और यहाँ पर वो शेन को बुलाती है जिस पर वो response करता है। तब उसे पता चल जाता है कि असली मैट कोन है और शेन कोन है। और केट मैट को लेकर वहाँ से भागने लगती है। लेकिन वो सब कुछ शेन की पावर से हो रहा था। वो पूरे घर का सैट अप चेंज करना शुरू कर देता है। और उन्हें भागने का कोई रास्ता ही नहीं मिल। जो असली मैट था अब वो तो घर से बाहर भाग रहे हैं। जिस पर शेन भी उनका पीच्छा करता है। लेकिन तब तर वो लोग उस दिवार को पार करके असली घर में आ जाते हैं। पिछे पिछे शेन भी असلी घर में आ जाता है। तभी मैट उसे खेंज कर घर के बाहिर लाता है। और तभी केट दर्वाजब बंद कर देती है। काफी देर बाहि देने की वज़े से उसकी उमर बढ़ती जाती है और वो एक old man बनके वही पर मर जाता है। इन सब के बाद hate काफी disturbed रहती है और फिर वो उस घर को छोड़ देते हैं और इसके साथ हिमों भी end हो जाती है।